हाँ तो पिछले वीडियो में आप लोगों ने देखा था कि हम लोग मैनुअली captions कैसे ऐड कर सकते हैं, सबटाइटल ट्रैक कैसे कैसे ऐड करते हैं, उनकी टेक्स्ट की स्टाइलिंग कैसे कर सकते हैं, उनका अलाइनमेंट कैसे करते हैं, हम लोग captions कैसे जनरेट करते हैं जो हमको मैनुअली टाइप करने हो। पर हमको ये तो बहुत बड़ा काम हो गया ना, खुद से मैनुअली टाइप करना पड़ रहा है। पर हमको अगर ऑटोमेटिक caption जनरेट करने हो खुद से, वीडियो कोई भी है उसमें ऑटोमेटिक caption जनरेट करने हो और लैंग्वेज अगर डिफरेंट हो, मतलब अभी तो आप हिंदी को हिंदी में टाइप करके caption ऐड करोगे। मान लीजिए आपका वीडियो हिंदी में है, मैं नहीं करता हूँ। <laughs> मेरा मान लीजिए वीडियो हिंदी में है और आपको subtitles इंग्लिश में चाहिए, तो आप कैसे कर सकते हो, चलिए बताता हूँ। एडोबी 23.1 वर्जन यूज़ कर रहा हूँ मैं और मेरे पास इंटरनेट कनेक्शन है। <laughs> ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए ये पिछला ही प्रोजेक्ट है और मैंने इसमें एक, मैंने ये इसको पहले डिलीट किया और इसको भी मैं डिलीट कर रहा हूँ। और मैंने कुछ एक सैंपल वॉइस ली हुई है, ये सैंपल वॉइस है, सुन लीजिए एक बार।
Hello and welcome to Life in Layers. Today I am going to tell you all about new updates in Adobe Premiere Pro 23.1 release. So let's get started.
और एक ही मैंने अपना खुद का एक रिकॉर्ड किया था, वो उसको मैं डालता हूँ। मैं ऑडियो ट्रैक नंबर टू पे लाया, मतलब वन पे वो सैंपल वीडियो इंग्लिश वाला है और ये मैंने हिंदी में बोला है। सुनिए इसको भी क्या बोला है।
भाई और बहनों, welcome to life in layers. मैं आपका मेरे वीडियो में स्वागत करता हूं। आज मैं आपको बताऊंगा कि हिंदी भाषा को अंग्रेजी भाषा में Premiere Pro में आप कैसे बदल सकते हैं।
ये हिंदी है और वो इंग्लिश है। ओके, चलिए मैंने कंट्रोल ऑल्ट ए से एक सबटाइटल ट्रैक ऐड किया। ऑब्वियसली captions लगाने तो सबटाइटल ट्रैक ऐड करना पड़ेगा, मैंने इसको किया ओके। पहले से एडिट था एक, ठीक है, ये रहा, पहले से एडिट है। अब मैं गया मेरे टेक्स्ट पैनल के अंदर, caption के अंदर, मेरा सबटाइटल ट्रैक पहले से ही एडिट है। तो देखिए मुझे यहाँ पर वो ऑप्शंस नहीं मिल रहे हैं, पर मैं इसको डिलीट कर दूँ तो मुझे वो ऑप्शन मिलते हैं तीन। ये मैंने आपको बताया क्रिएट न्यू caption ट्रैक, आपने ट्रैक ऐड किया और फिर यहाँ सेगमेंट ऐड किए, ये पिछली क्लास का है और आपने टाइप करना स्टार्ट कर दिया, पर मुझे ये तो करना नहीं है, ठीक है। मैंने डिलीट ट्रैक किया, ओके। मुझे आपको बताना है आज ये क्रिएट ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसक्रिप्शन क्या होती है। सबटाइटल ट्रैक ऐड करने के लिए आपको ट्रांसक्रिप्शन क्रिएट करना पड़ता है। ट्रांसक्रिप्शन क्या होता है, देखिए ट्रांसक्रिप्शन क्या होता है, आपका जो भी ऑडियो है, मान लीजिए आपका ऑडियो हिंदी में है, अब उस ऑडियो को टेक्स्ट में कन्वर्ट करना, मतलब ऑडियो अगर इंग्लिश में है तो इंग्लिश को टेक्स्ट में लाना, ऑडियो फाइल को टेक्स्ट फाइल में कन्वर्ट करना। तो यहाँ पे हम लोग पहले वो करेंगे कि हमको पहले एक टेक्स्ट फाइल तो मिले उसकी, तो हम लोग करेंगे या तो आप यहाँ से ट्रांसक्रिप्शन कर सकते हो या फिर इसमें जाओ ट्रांसक्रिप्ट में, यहाँ से ट्रांसक्राइब सीक्वेंस करो, चलो यहाँ से करते हैं। मैंने किया क्रिएट ट्रांसक्रिप्शन, क्रिएट ट्रांसक्रिप्शन पर क्लिक करूँगा तो ये बॉक्स खोल के आया, चाहे आप यहाँ से जाके करो ट्रांसक्राइब सीक्वेंस तो भी वही बॉक्स खोल के आता है। अभी आपको यहाँ पे बताना है कि लैंग्वेज, सीक्वेंस का नाम दिया, लैंग्वेज, ये लैंग्वेज वो लैंग्वेज होनी चाहिए जिस लैंग्वेज में वो ऑडियो है। ये वाला ऑडियो अगर आपको ध्यान हो ये इंग्लिश में था, ये वाला हिंदी में, ये वाला इंग्लिश में। पहले हम लोग इंग्लिश का एक टेक्स्ट फाइल क्रिएट करेंगे ऑडियो से, इंग्लिश, और मैंने कहा कि ऑडियो एनालिसिस करो मिक्स। मिक्स का मतलब होता है कि सारे जितने भी ऑडियो ट्रैक हैं सबका मिक्स करके मुझे audio create, text file create करके दो। तो मुझे मिक्स नहीं चाहिए, मुझे चाहिए ऑडियो वन ओनली, और मैंने किया इसको ट्रांसक्राइब। अच्छा, इसमें एक चीज़ है कि देखिए इंग्लिश है और भी ऑप्शन मिलते हैं, जैसे ये हिंदी भी है। फिलहाल मैं आपको इंग्लिश करके दिखाता हूँ। इंग्लिश, इसमें इंग्लिश पैक पहले से इंस्टॉल्ड है इसलिए आपको ये इंग्लिश मिल रहा है। मैं हिंदी करूंगा तो सबसे पहले Premiere Pro क्या करेगा, हिंदी का अगर मेरे प्रीमियर के अंदर पैक है तो ट्रांसक्रिप्शन एकदम स्टार्ट कर देगा, अगर नहीं है तो पहले पैक डाउनलोड करेगा उसके बाद ट्रांसक्राइब करेगा। पर हमारा फिलहाल तो खैर हमको इंग्लिश की ज़रूरत है। मैंने इंग्लिश किया और मैंने किया ट्रांसक्राइब, तो देखिए ट्रांसक्रिप्शन यहाँ से स्टार्ट हो गया, ट्रांसक्राइब हो गया। ट्रांसक्राइब होके जो भी ऑडियो, जो मेरा इंग्लिश ऑडियो था उसका मुझे उसने पूरा पूरा देखिए यहाँ पे टेक्स्ट फॉर्म करके दे दिया है। अब देखिए मैं इस पर क्लिक करूं, इस पर क्लिक करूं तो जहां जहां पर वो ऑडियो बोला गया वहां वहां पर ये मेरा देखिए प्ले हेड वहां पे ऐसे मूव कर रहा है। और अगर मैं प्ले हेड मूव करूंगा तो देखिए वो ब्लू वाला जो, अ, वो है वो पूरा उसके हिसाब से मूव कर रहा है। जहाँ जहाँ पे ऑडियो बोला गया है वहाँ वहाँ पे वो टेक्स्ट उसने डाल के दिया है। चाहो तो जैसे मान लीजिए आपको यहाँ पर इसको स्प्लिट करना है तो आप स्प्लिट कर सकते हो सेगमेंट को, तो चलो स्प्लिट कर दिया, ठीक है, ये स्प्लिट, स्प्लिटिंग हो गई। ये तो मेरा सिर्फ टेक्स्ट आया, मुझे अभी भी सबटाइटल ट्रैक तो मिला ही नहीं है, ये तो सिर्फ कन्वर्जन हुआ है। सिर्फ कन्वर्जन होने के बाद मुझे एक सबटाइटल ट्रैक तो क्रिएट करना ही पड़ेगा यहाँ पे देखने के लिए। तो आप यहाँ से सी सी देखिए ये रहा, क्रिएट caption पे क्लिक कर सकते हो, या फिर इस caption विंडो में जाओ और ये मुझे ऑप्शन अब दे रहा है क्रिएट caption फ्रॉम ट्रांसक्रिप्शन। ये मैं आपको बता चुका हूँ पिछली क्लास में। क्रिएट caption फ्रॉम ट्रांसक्रिप्शन, जो आपने ट्रांसक्रिप्ट किया है उससे caption क्रिएट करो। जी हाँ, उसी से करो। यहाँ से भी एक वही काम होगा जो यहाँ से होगा। चलिए हम यहाँ से करते हैं। मैंने क्रिएट caption फ्रॉम ये किया। अब उसके बाद मुझे वो ऑप्शन देता है कुछ, एक विंडो खोल के आई, मुझे बोल रहा है कि सबटाइटल, हाँ मैंने डिफ़ॉल्ट सबटाइटल लिया हुआ है, कोई बात नहीं। अब स्टाइल, टेक्स्ट स्टाइल मैंने आपको पिछली क्लास में बताया था, ये वही टेक्स्ट स्टाइल है जो देखिए यहाँ पर मेरा प्रोजेक्ट विंडो के अंदर मैंने पिछली क्लास में बनाया था टेक्स्ट स्टाइल। अगर आपको टेक्स्ट स्टाइल बनाना नहीं आता तो मेरा भी एक वीडियो है, आप वहाँ से देख लीजिएगा, आई कार्ड में लिंक दे रहा हूँ, वहाँ से देख लीजिएगा, ठीक है। ओके, मैं यहाँ गया, मैंने क्या create caption from transcription, style मैंने नहीं लगाया, ये सब डिफ़ॉल्ट रहने दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये आया सिंगल डबल लाइन, मतलब अगर आपका टेक्स्ट डबल लाइन में जाना है तो जाने दें, हाँ जाने दो। सिंगल लाइन मतलब आपका कुछ भी हो टेक्स्ट हमेशा एक सिंगल लाइन में ही रहने वाला है। मैंने कहा डबल क्रिएट caption, जैसे क्रिएट caption करूंगा तो वो captions क्रिएट करना स्टार्ट करेगा उस ट्रांसक्रिप्शन की हेल्प से, देखिए, ठीक है।
और जैसे caption क्रिएट होगा यहाँ पर एक सबटाइटल ट्रैक आ जाएगा। क्रिएट हुआ और देखिए सबटाइटल ट्रैक आ गया और साथ में वो captions वाले जो टेक्स्ट बॉक्स थे वो ऑटोमेटिकली आ गया। और देखिए hello and welcome to Life in Layers, today I am going to tell you all about new updates. Okay, देखिए एकदम परफेक्टली मैच कर रहा है, एकदम परफेक्टली मैच कर रहा है। अगर आपने वहाँ पर टेक्सटाइल नहीं भी लगाया तो आप यहाँ पे टेक्सटाइल लगा सकते हो। मैंने यहाँ, यहाँ पे टेक्सटाइल लगाया, ये मेरा टेक्सटाइल ऐड करने का भी आ गया है, ये मेरा ऑटोमेटिकली सीक्वेंस में सबटाइटल ट्रैक ऐड हो गया है। ठीक है, ये तो मेरा इंग्लिश की बात हुई। अब आप देखिए इस caption जो आपने caption क्रिएट कर लिया है इसको आप export कर सकते हो यहाँ से। export पे जाओ, export to S R T file. अगर मैंने इसकी S R T file export कर दी और मैंने डेस्कटॉप पे डाली और डाला इंग कैप, ओके, और मैंने इसको सेव कर लिया। ठीक है, अब मैं इसको डिलीट कर देता हूँ यहाँ से। मैंने आपको ये तो बता दिया कि आप caption क्रिएट कैसे कर सकते हैं, मैं फ़िलहाल यहाँ से डिलीट करता हूँ। ओके, तो आपको ये पता लग गया कि आप captions कैसे क्रिएट कर सकते हो। मैंने ट्रांसक्राइब किया, इससे इंग्लिश लैंग्वेज का ट्रांसक्रिप्शन आया, फिर वहाँ से मैंने caption ट्रैक ऐड किया। ये मैं आपको लास्ट क्लास में बता चुका था। अब ये आता है इंपोर्ट caption फ्रॉम फाइल। ठीक है, इंपोर्ट किया और मेरा इंक कैप वाला जो था इसको मैंने यहाँ से इंपोर्ट किया। तो वो बोल रहा है सबटाइटल ट्रैक डिफ़ॉल्ट लिया और मैंने कहा सोर्स टाइम कोड, क्योंकि जब आपका वो आपने export किया था तो जितने भी टाइम कोड थे वो भी मैच उससे करने चाहिए आपकी क्लिप के साथ। ओके, तो देखिए वो सबटाइटल ट्रैक आपका यहाँ पर पूरा का पूरा caption बन के आ गया है। सबटाइटल जो भी फाइल जो थी, एस आर टी फाइल जो थी, वो आपकी आ गई है यहाँ पे। तो मतलब अगर आपके पास एस आर टी फाइल है तो भी आप सबटाइटल ट्रैक क्रिएट कर सकते हो मैनुअली। मैं आपको बता चुका हूँ आप कैसे कर सकते हो पिछली क्लास में, और ट्रांसक्रिप्शन से आप कैसे कर सकते हो। ये तो हुआ इंग्लिश की बात। ठीक है, अभी मैं इसको यहीं रखता हूँ, इसको मैंने यहीं रखा और मैंने कहा अब ट्रांसक्रिप्ट में गया, यहाँ पे जाके मैंने कहा री ट्रांसक्राइब सीक्वेंस, सीक्वेंस को दोबारा ट्रांसक्राइब करो और इस बार लैंग्वेज लो आप हिंदी, मुझे इसके लिए करना है इस वाला और ऑडियो टू को करो, और मैंने कहा ट्रांसक्राइब। अगर मेरे मैंने हिंदी पैक डाउनलोड कर रखा है पहले से ही, इसमें हो चुका है, तो इसलिए उसने ट्रांसक्राइब करना चालू कर दिया। अगर आपने नहीं किया होगा तो वो पहले करेगा, और उसने मुझे दिया भी हिंदी का ट्रैक। अब देखो कुछ भी हो कन्वर्जन में प्रॉब्लम्स आएंगे, आएंगे ही आएंगे। अब देखो <laughs> इसने क्या लिखा है, भाइयों और बहनों वेलकम रुला चीन गया। <laughs> मैं आपका मेरे वीडियो में स्वागत करता हूं। आज मैं आपको बताऊंगा कि हिंदी भाषा को अंग्रेजी भाषा में Premiere Pro, Premiere Pro की जगह उसने पे में आप कैसे बदल सकते हैं। ये थोड़े बहुत इश्यूज आएंगे, आप चाहो तो यहाँ से इसको एडिट भी कर सकते हो। भाई और बहनों वेलकम टू आना चाहिए था यहाँ पे, पर अब मेरा बोर्ड मुझे हिंदी में टाइप करना नहीं आता है तो मैं इंग्लिश में टाइप कर देता हूँ इसको, Premiere Pro. मतलब आप यहाँ पे एडिट कर सकते हो कि आप हिंदी भाषा को अंग्रेजी भाषा में Premiere Pro Premiere Pro में आप कैसे बदल सकते हैं। ये मेरा मैंने ट्रांसक्रिप्शन में भी चेंजेस कर दिए, यहाँ पे गैप दे देता हूँ और ये प एक्स्ट्रा आ रहा है, ठीक है। आप यहाँ से भी चेंज कर सकते हो अगर आपको कुछ कुछ भी ग्रामेटिकल गलत लग रहा है या कुछ स्पेलिंग गलत लग रही है या फिर कुछ वर्ड ही पूरा डिफरेंट ले लिया, आप यहाँ पे कर सकते हो। और चाहो तो यहाँ से स्पेल चेक भी ऑन कर सकते हो स्पेलिंग चेक करने के लिए। ओके, तो ये मेरा ट्रांसक्रिप्शन तैयार हुआ। अभी सबटाइटल ट्रैक तो नहीं बना है। अब मैं क्या करता हूँ, मैं ट्रांस इसमें जाऊँगा, पर ये देखिए मुझे इस बार ट्रांसक्रिप्शन से सबटाइटल ट्रैक करने के लिए मुझे नहीं ऑप्शन नहीं दे रहा है, वो पिछली बार दे रहा था। क्यों नहीं दे रहा है? क्योंकि देखिए ये मेरा यहाँ पे लिखा है सी वन सबटाइटल, उसके हिसाब से आप ट्रैक बना चुके हो और किसी भी वीडियो के अंदर सबटाइटल ट्रैक सिर्फ एक ही हो सकता है, एक बारी में आप एक ही बना सकते हो। तो ये तो मुझे कह रहा है कि आपका पहले से बना हुआ है इसलिए मुझे ऑप्शंस नहीं दे रहा है, पर मैं इसको यहाँ से इनविजिबल कर दूँ तो देखिए इसने मुझे ऑप्शंस देने स्टार्ट कर दिए उसके अकॉर्डिंगली कि मैं उसको अब ये लग रहा है कि ट्रैक नहीं है कोई भी। अब मैं करता हूँ क्रिएट caption फ्रॉम ट्रांसक्रिप्शन, क्योंकि मेरी ट्रांसक्रिप्शन हिंदी वाली है। ठीक है, मैंने यहाँ से किया और ठीक है क्रिएट caption कर दिया। अब वो caption क्रिएट करेगा तो मतलब एक नया सबटाइटल ट्रैक ऐड करेगा, क्योंकि मैंने इसको बंद कर रखा है यहाँ से, उसने वो कर दिया। ठीक है, अगर आप इसको सुनेंगे अब,
भाई और बहनों, welcome to life in layers. मैं आपका मेरे वीडियो में स्वागत करता हूं। आज मैं आपको बताऊंगा कि हिंदी भाषा को अंग्रेजी भाषा में Premiere Pro में आप कैसे बदल सकते हैं।
अच्छा, मैंने यहाँ पर Premiere Pro लिख दिया, मुझे यहाँ पर Life in Layers लिखना था, life in layers, okay, space दे दिया, ख़त्म। ठीक है, अच्छा अब देखिए ये Hindi to Hindi subtitle, English to English subtitle. अगर मुझे hindi to english करना, करना हो वो कैसे करना है? ठीक है, देखिए अभी मैं इसको export करूंगा तो ऑब्वियसली आपका कोई भी एक वीडियो होता है वो एक ही लैंग्वेज में होता है कि अगर आ, आ, मतलब एक्सपोर्टिंग के टाइम मैं एक ही सबटाइटल ट्रैक को export कर सकता हूँ, एक ही, या तो इसको करूँगा, देखो इसको मैं इनेबल करूँगा ना तो ये वाला देखिए, इस ये वाला मैंने ऑन किया, अब मैं इसको ऑन करता हूँ, ये, ये ऑफ है, इस ये सॉरी ये ऑन है, ये ऑफ है, मैं इसको ऑन करूँगा ना देखिए दूसरा वाला अपने आप ऑफ हो जाता है, क्योंकि आप एक बारी में एक ही सबटाइटल ट्रैक को आप ऑन कर सकते हो। ठीक है, नॉर्मली आप कॉपी पेस्ट भी कर सकते हो, इसमें आपको ट्रैक टारगेटिंग भी मिलती है, आपको सोर्स पैचिंग तक मिलती है। ट्रैक टारगेटिंग मैं ज़्यादा सोर्स पैचिंग ट्रैक टारगेटिंग में नहीं घुसा इसके, क्योंकि मुझे लगा कि इतना ही काम इनफ होता है। ठीक है, तो ये हुआ एक बारी में एक ही। अगर मैं export करने जाता हूँ अब इसको, तो जो इनेबल है ना ट्रैक, जो caption ट्रैक इनेबल है वही वाला export होगा, चाहे साइड कार फाइल हो चाहे आपकी बर्न caption फ्रॉम वीडियो। ये मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि आप export कैसे कर सकते हो, ठीक है। तो अभी मुझे इस हिंदी को इंग्लिश में कन्वर्ट करना है, क्योंकि हिंदी तो मुझे हिंदी सबटाइटल सबटाइटल मिला, मुझे इंग्लिश सबटाइटल चाहिए। तो प्रीमियर ने इसका कोई भी कोई भी उपाय नहीं दिया है कि आप लैंग्वेज चेंज कर सको। आप एक काम कर सकते हो कि ये मेरा caption क्रिएट हो गया है, इस पर क्लिक करो और इस पहले caption को करो export. Export किया मैंने डेस्कटॉप के ऊपर और इसको मैंने यहाँ पर नाम दिया हिंदी सब, ओके। और इसको मैंने सेव किया तो मेरे को हिंदी सब एस आर टी फाइल मिल गई। आपको इसमें यहाँ पे डाला गूगल और गूगल पे जाके मैंने डाला S R T file language, क्या लिख रहा हूँ मैं, कन्वर्टर, ठीक है। तो कोई भी देख लीजिए, जैसे सबटाइटल ट्रांसलेटर है, ये मैंने काफ़ी बार यूज़ किया है, इसमें गया सबटाइटल ट्रांसलेटर के अंदर और यहाँ पे जाके मैं पहले उस लैंग्वेज को कन्वर्ट करूँगा। तो अपलोड पे गया, डेस्कटॉप पे गया और मुझे मिला हिंदी सब, ओपन, ओपन किया, नेक्स्ट किया और मुझे ट्रांसलेशन के लिए वो लैंग्वेज पूछेगा। मैंने कहा आप इंग्लिश में कन्वर्ट कर दो इसको, इंग्लिश, और करो इसको ट्रांसलेट। ट्रांसलेट हो गया और उसके बाद मैंने किया इसको डाउनलोड, वो डाउनलोड हो चुका है, ये रहा, ठीक है। ये आ गया, ये हिंदी सब। आ, मैं काम करता हूँ, इस फाइल को मैं डेस्कटॉप पे डाल देता हूँ और इसको कर लेता हूँ यहाँ पे एक्सट्रैक्ट, ओके। तो मुझे ये तो मुझे ये फोल्डर मिल गया जिसके अंदर मेरे को अब ये कन्वर्ट हो चुकी है, ठीक है, hindi to english convert हो चुकी है। अब आपको क्या करना है आपको पता ही है। <laughs> इसको भी डिसेबल करो ऑब्वियसली, तभी मुझे ये ऑप्शन मिलेगा। और मैंने कहा import caption from file, import caption from file, ये पिछली क्लास में आप लोगों को बता चुका हूँ कि आप कैसे किसी फाइल से आप, और वो फोल्डर कहाँ है, ये रहा, और इसको मैंने किया इंपोर्ट और सोर्स टाइम कोड, क्योंकि सोर्स टाइम कोड भी उसमें मिलेगा। ये देखिए, ये मेरा इंग्लिश में जो भी उसने कन्वर्ट किया था, मैंने चेक नहीं किया एक्चुअली क्या इंग्लिश में कन्वर्ट किया था। Brothers and sisters welcome life in layers went to China, उसमें था ना <laughs> उसने चाइना कर दिया था जब हिंदी कन्वर्ट किया था, इसलिए चाइना आ रहा है। <laughs> I welcome you to my video, today I will tell you how to convert Hindi language to English, how do change the language in Premiere Pro. जो भी कन्वर्ट किया वो उसने यहाँ पर ला के दे दिया। देखिए कन्वर्जन में थोड़ा बहुत इशू आएगा ही आएगा, और बहुत ज़रूरी है कि आपको जिसमें आप वीडियो बना रहे हो, जिस लैंग्वेज में आपने वीडियो बनाया है और सबटाइटल जिस लैंग्वेज में क्रिएट कर रहे हो, वो दोनों ही लैंग्वेज बहुत अच्छे से आनी चाहिए, जैसे आपको आप चेक कर पाओ एटलीस्ट। जैसे मुझे मराठी नहीं आती और मैं मराठी लैंग्वेज मैं अगर सबटाइटल डालना चाहता हूँ तो मुझे पता नहीं चलेगा ना उसने सही मराठी लिख के दी है कि गलत मराठी लिख के दी है, इसलिए। तो इस तरीके से आप वो कर सकते हो। अब आपको समझ में आ गया English to English, Hindi to Hindi या hindi to english, अगर आपको लैंग्वेज सबटाइटल किट अलग चाहिए हो। अगर अब ऐसा हो कि मैंने कहा आपका आप एक बारी में एक ही सबटाइटल डाल सकते हो, पर आपको ऐसा कुछ चाहिए कि आपका एक वीडियो है जिसमें ऊपर हिंदी हिंदी में सबटाइटल आ रहे हो और थोड़ा सा नीचे इंग्लिश इंग्लिश सबटाइटल आ रहे हो, तो इसका कोई उपाय नहीं है कि आपको एक सबटाइटल तो कम से कम वीडियो के ऊपर बर्न करना पड़ेगा। आप बर्न कैसे कर सकते हो, क्योंकि आप एक्सपोर्टिंग तो एक बार ही कर सकते हो, क्योंकि दो सबटाइटल ट्रैक आप एक साथ ऑन नहीं रख सकते, आपको एक ही रखना पड़ेगा। तो दूसरे वाले को आप वीडियो के साथ बर्न कर सकते हो, ठीक है। अब मैं बताता हूँ वो कैसे कर सकते हो। देखो <clears throat> एक्सपोर्टिंग तो मुझे एक बार ही करनी है, तो मैं एक काम करता हूँ, हमको ना एक अभी प्रीमियर ने एक ऑप्शन दिया है नया, वो ऑप्शन क्या है, देखिए ये इंग्लिश ट्रैक है, सॉरी सबटाइटल है, और ये हिंदी सबटाइटल है। मुझे दोनों चाहिए, तो हिंदी ऊपर आए और इंग्लिश नीचे आए। इस केस में मैं अगर दूसरा ऑन करूँगा तो ये अपने आप ऑफ हो जाएगा। तो हम लोग क्या करें, हम लोग एक काम करते हैं, यहाँ पे पहले मैं एक ट्रैक ऐड करता हूँ, ठीक है, और मैं सब एक ट्रैक ऐड किया, ये रहा, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, इस वाले को ऑल्ट ड्रैग करके ऊपर ले आता हूँ। तो मेरे पास अब दो ट्रैक हो गए जिसके अंदर इंग्लिश है और एक ट्रैक में हिंदी है, ओके। अब एक ट्रैक में हिंदी है, हम एक काम कर सकते हैं, इस वाले ट्रैक को मैंने पकड़ा और ग्राफिक सिस्टम टाइटल्स में जाकर मैंने कहा अपग्रेड caption टू ग्राफिक। ये नया ऑप्शन, अभी नया फीचर आया है, अपग्रेड caption टू ग्राफिक, मतलब अब captions को ग्राफिक टेम्पलेट में कन्वर्ट कर देगा। जैसे ही मैं इसको करूंगा तो देखिए वहां से हट गया और मैंने इसको ऑफ कर दिया। तो देखिए सारे सबटाइटल ट्रैक ऑफ हैं, पर मेरे को ये सारे, अब ये जो है ना, ये caption नहीं है, अब ये subtitles हैं, सॉरी ग्राफिक टेम्पलेट है, नॉर्मल ग्राफिक टेम्पलेट है, देख रहे हो, इसका सबटाइटल ट्रैक से कोई लेना देना नहीं है। और ये हिंदी वाला था, अब मैं एक हिंदी वाले को ऑन कर देता हूँ तो मुझे हिंदी भी मिलेगा और ये भी मिलेगा। और जितने भी हिंदी वाले टाइटल्स हैं इनको मैं थोड़ा सा ऊपर कर देता हूँ यहाँ से ये। तो देखिए अब क्या होगा, क्या हो रहा है, ये हिंदी वाला इसकी वजह से शो कर रहा है सबटाइटल ट्रैक की वजह से, और ये जो ग्राफिक टेम्पलेट है ये आपके वीडियो के साथ बर्न होके export होगी। ये सबटाइटल ट्रैक इस सबटाइटल हो गया और ये आपकी बर्निंग हो गई वीडियो के साथ। तो आपको अब जो आपका वीडियो है वो आपको दोनों सबटाइटल के साथ मिलेगा। अगर आप आ, आ, कोई भी आ, आपने क्लोज caption लिया, कोई कोई caption ऑफ रखेगा तो ये हिंदी वाला ऑफ हो जाएगा, पर ये आपका कंटिन्यूसली चलता रहेगा क्योंकि ये आपके वीडियो के साथ बर्न हो गया है। अब आप एक्सपोर्टिंग जब करने जाओगे तो आपको मैंने बताया ही था पिछली क्लास में आप कैसे export कर सकते हो, क्रिएट साइड कार फाइल, और ये सिंपल ही है, इसमें तो कुछ है नहीं। क्रिएट साइड कार फ़ाइल करके आप पिछली क्लास में देख सकते हो कि मैंने कैसे export किया था। तो आप इस तरीके से ये export कर सकते हो, ठीक है। दूसरा एक चीज़ और है, अगर आप <laughs> इसमें एक चीज़ और है कि आपने देखिए इसको पलक पकड़ा और इसको पकड़ा, मैं इनको नेस्ट भी कर सकता हूँ। मैंने नेस्ट किया तो देखिए नेस्ट हो गया, ठीक है। थोड़ा एक्सप्लोर करना है इसको, नेस्टेड सीक्वेंस में जाऊंगा अगर तो देखिए मुझे सबटाइटल ट्रैक मिल रहा है पर वो यहाँ पर नहीं है। थोड़ा सा एक्सप्लोर करना कि आप कैसे यूज़ कर सकते हो इस चीज़ को, नेस्टिंग से भी कुछ फ़ायदा हो जाता है। तो ये तरीके मैंने आपको बताए अभी। captions में इससे ज़्यादा जानने की कुछ खास ज़रूरत नहीं है। कुछ नया फीचर अगर प्रीमियर लेकर आता तो अलग चीज़ है। आप स्टाइल्स ऐड कर सकते हो, captions के अलाइनमेंट को ऐड कर सकते हो। आपको मैंने लैंग्वेज बताया कि आप Hindi to Hindi, Hindi to English कैसे कन्वर्ट कर सकते हो। अगर आपको अलग अलग आपको दो सबटाइटल ऐड करके रखने हैं आपको अपने वीडियो के ऊपर, पर इसमें एक कंस्टेंट है कि आप सबटाइटल एक ही रख सकते हो, दूसरा को आपको बर्न करना पड़ेगा। उसका तो मैंने आपको तरीका बताया। और subtitles मैं ऐड नहीं करता हूँ क्योंकि मुझे थोड़ा सा हैक्टिक लगता है, <laughs> पता नहीं क्यों नहीं करता हूँ, सभी ध्यान नहीं गया या दिमाग में नहीं आया, मुझे लगा ऑडियंस सारी हिंदी है। चलिए कोई बात नहीं, कुछ बचा नहीं है, सबको समझ में आ गया होगा, नहीं आया होगा तो दोबारा देखना वीडियो को, सबको समझ में आ जाएगा। नहीं तो एक ऑप्शन आपके पास है ही, कमेंट्स में मेरे से आप कुछ भी सवाल पूछ सकते हो, सबके जवाब देगा मैं, सबके। ओके <laughs> चलिए वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करो, सब्सक्राइब करो। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय।